हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू जर्ड स्कुर क्लास यह इस रखे आपको सबसे आगे दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग वर्ल जोग्रफी का एक बहुती इंपोटेंट टॉपिक नदियों के किनारे बसे विश्व के प्रमुक नगर यह याद करेंगे और बहुती बैतरिन और बहुती फणी ट्रिक के साथ याद करेंगे सिर्फ एक बार आप लोग अगर वीडियो देखेंगे तो 100% याद हो गई होगा दोस्तो यह टॉपिक हमने लूसेंट जीके की बुक से लिया है और इससे पहले भी हम कई सारे वीडियोज लूसेंट जोग्रफी से और लूसेंट विविद से अपलोड कर चुके हैं अपने इसी यूटूब चैनल जड़ स्कूर क्लासिस पर अगर आपने वो वीडियोज नहीं देखे हैं तो डिस्किप्शन में लिंक दिया हुआ है प्लेलिस्ट का आप वहां से जाकर के उन वीडियोज को देख सकते हैं दोस्तो इस वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आकन जरूर प्रेस करें इसी तरह की यूस्पूल वीडियोज की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए तो चलिए दोस्तो देल न करते हूँ शुरू इस याद करेंगे देखो बग से याद कर लो बाग और बाग को इंग्लिस में क्या बुलते हैं टाइगर से टाइगर से याद आए गई आए आए ठीक है बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ अगला नगर है बरलिन यह है इस्प्री नदी के किनारे पर देखो जब कोई बर्न यानि जल जाता है बर्न कैसे याद आएगा berlin में से अगर लाट आजाएगा सम्थिंग सम्थिंग तो बर्लिन में berl एक चुपा है उसको धिरान रखना अब जब कोई जल जाता है तो ऐस्प्रे से इस्प्री याद आजएगा बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ अगला है वार्सा नगर जो कि पोलेंड देश में है विश्चूला नदी के तटपर है इसको कैसे याद करेंगे देगो वार्सा से वर्सा कर लो विश्चू से कर लो विश्चू तो जब वर्सा होती है तब गरों में क्या निकलाता है विश्चू तो विश्चू से विश्च रूइ से बनाए गया तो अगर आप लोगों को मिक्सी एक word समझ में आगया मिक्सी वर या रहा तो आप लोग 100% ट्रिक तक पहुचए दोको मिक्सी में क्या पी साथ दा रूइ रूइ से क्या होना है सेंट तो सेंट रूइ से सेंट लूइ याद आजाएगा मिक्सी से पीजा तो मिक्सी मिसी सिपी याद आए गई आएगा ठीक है बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ अगला है इटली का रोम नगर जो के टाइवर नदी के तट पर है इसकी ट्रिक देगो दुलहन ने एक अनोखी सर्थ रखी कि अगर बर यानि दूला टाई लगा के नही टाइवर टाइवर ऐसे टाइवर याद आए गई आएगा बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ अगला है इंग्लेंड का लंदन नगर जो के टेम्स नदी के तट पर है इसकी ट्रेक देगो लंदन से तो हम बनाएंगे लेन देन और टेम्स मतलब टाइम से तो व्यापार में ल पढ़ने के चांसे ज्यादा रहते हैं ठीक है ना तो लंदन से याद रखना के लेन देन लेन देन कैसे करना चाहिए टाइम से तो टाइम से से टेम्स याद आए गई आएगा बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ अगला है फ्रांस देश का पैरिश नगर जो की सीन नदी के त क्योंकि वहां का सीन बहुत लाजवाब है तो ध्यान रखना आप लोग पैरिश किस नदी के तटपर है सीन नदी के तटपर बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ अगला है सूडान देश का खार्तूम नगर और मिस्र देश का काहिरा नगर दोनों ही नील नदी के तटपर बसे हुए हैं इसको कैसे याद करेंगे देखो तसकरी में पकड़े गए तसकर से पूछा गया कि नीला कोईनूर का हीरा खाया तुम निकालो उसे तो इसमें देखो कैसे याद आया खाया खाया तुम से तो खारतूम याद आएगा और नीला कोईनूर का हीरा का हीरा से का हीरा और नील मतलब नीला कोई नूरी तो खाया था उसने तो एक वर्ड अगर आप लोगों को कोई सा भी याद आए तो उससे पूरी स्टोरी याद आनी चाहिए जिससे आप लोगों को तीनो नाम अच्छे से याद हो जाएं बढ़ते हैं next की तरफ अगला है तुर्की देश का अ डारलिंग नदी के तटपर है इसको कैसे याद करेंगे देखो मेरी डारलिंग सीडी से नीचे किर गई सीडी मतलब जाल सीडिनी में एक वरड सीडी लगबग और डारलLिंग मतला उसकी डारलिंग तो डारल solutions से जाए तो सीड़ आद आए गए आए्गा अगर तो सिड्नी नदी के तटपर हैं इसको कैसे याद करेंगे देखो एक बूड़े वावा थे जो कि लंगड़े थे और वो अकेले रहते थे क्योंकि उनका व्याना हुआ था उनके घर में बहुत मच्छर थे तो नहीं क्या हो गया डेंगू फिर मच्छरों से परेसान होकर बूड़े ने क् गया था तो ब्यान नहीं हुआ था बूड़ा पेष्ट बेलंगडे सब याद आएगा और डेंगू हो गया था तो डेंगू से डेंगू याद आए गई आएगा बड़ते हैं नेक्स्ट की तरफ अगला है वासिंग टन अगर जो के पोटो मैक नदी के तट पर है तो इसको मैं बहुती फणी ट्रिक के साथ याद करवाऊंगा अगर आप लोग कुर्सी पे बैठे होगे तो कुर्सी से नीचे गिरोगे इतनी पक्की गारंटी है तो देखो कैसे देखो वासिंग टन में एक वर्ड है वासिंग मतलब वासिंग मसीन और पोटो मतलब पोटेटो और म वासिंग मसीन लगाओंगा वासिंग मसीन कपड़ा तो डालते हैं तो कपड़ा गुसेगा लेकिन निगले का क्या आलू यानि पोटेटो तो पोटेटो से पुटो पोटो में क्याद आए गई आए गया बढ़ते है नेक्स्ट की तरफ नगला है जापान का टोकियो नगर अराकावा नदी के तटपर है इसको कैसे याद करेंगे देखो टोकियो मतलब टोकियो किसी को टोकना मतलब रोकना टोकना अराकावा मतलब अरे कौवा तो ट्रिक ये है कि एक भाई ने दूसरे से बोला कि भाई टोकियो से किसी अरे कौवा को पूजा का समान खराब कर रहा ह तो जब भी आप लो टोकियो वर्ड सुनो तो आप लोगों को ध्यान आना चाहिए टोकियो किसलिए बोला था क्योंकि कौवा जो था वो पूजा का समान खराब कर रहा था बढ़ते हैं next की तरफ अगला है नियू यॉर्क नगर जो कि हरसन नदी के तटपर है इसकी ट्रिक देखो मेरा नियू यार बहुत हैंसम है तो नियू यार नियू यॉर्क में एक वर्ड है नियू यार और हैंसम से हरसन याद आए गई आएगा बढ़ते हैं next की तरफ अगला है लिसवन जो कि टंगस नदी के तटपर है इसको कैसे याद करेंगे देखो तो एक महा से थे जो पान मसाला खा रहे थे उन्होंने बन में थूक दिया तो बन के जो अधिकारी थे उन्हें गुस्सा आया और उन्होंने लिसे हुए बन को जिसने थूका था उसकी टंग से साफ करवा लिया था टंग मतलब जीव से तो ऐसे आप लोगं को याद आ जाएगा लिस बन मतलब लिसे हुए बन को काई से साफ करवाया था टंग से ठीक है तो टंग से टंग से याद आ जाएगा बढ़ते हैं next की तरफ अगला है बसरा नगर जो कि दजला और फरात नदी के तटपर है तो इसकी ट्रिक देखो जंग की विवस्ता हो वहाँ पर रुखना पसंद करते हैं और रात तुम्हें ठीक है रात से फरात याद आ जाएगा बढ़ते हैं next की तरफ अगला है एंगलेंड का ब्रिस्टल नगर जो के एवन नदी के तटपर है इसको कैसे याद करेंगे देखो ब्रिस्टल से मिलता जुलत एवन लगती है तो एवन ऐसे आप लोगों को याद आए गई आएगा बढ़ते है next की तरफ अगला है स्विट्जर लेंड का दावोस नगर जो के लेंड वासर नदी के तटपर है इसको कैसे याद करेंगे देखो वहती फनी ट्रेक है एक बोजपुरी विक्ति था वो next की तरफ अगला है कनाड़ा का क्यूब एक नगर और कनाड़ा का ओटावा नगर दौनों ही सेंट लॉरेंस नदी के तटपर है इसकी ट्रिक देखो एक आदमी भागते हुए वापस आ रहा था तो दूसरा पूछता है क्यूं बैक मतलब क्यूं वापस आया तो वह कहता है क्यूं बैक से मतलब वापस आया था तभी तो पूछा था क्यूं क्यूंके लॉइन को जहां पे सेंट करके आये थे तो लॉइन सेंट सेंट लॉरेंस याद आए गई आएगा बढ़ते हैं next की तरफ अगला है औस्टेलिया का पर्थनगर जो केस्वान नदी के तटपर है इसकी ट्रिक देखो मावारत में क्रिश्न भगवान थे वो अर्जुन को परेशानी आने से पहले ही वान कर देते थे और अर्जुन को क्या कहके पकारते थे पार्थ तो पार्थ से पर्थ याद आएगा और वान कर देते थे तो वान से स्वान याद आजाएगा ठीक है व्थी का लीवर पुल कर रहा था यहांनि खींच रहा था कौई बिलकुल भी मरसी नहीं आ री थी उस व्थी को मर्सी याद करेंगे देखो एक साधी में एक इस टॉल पर गार्ड घड़ाता कोई तो कुछ बताई नहीं रहा था वो तो सब उससे पूछने लगे के कुछ बोलेगा भी तो जैसे आप इस टॉल इन ग्राड नाम सुनोगे तो इस टॉल पर गार्ड घड़ाता उससे क्या बोला कु फॉसरे ने डोक दिया कि भाया यह गाना क्यों गा रही हो तुम रंगोन काही के-लिए गे हैं तो इराब्दा रावद्याद आए गई आगगा ठीक है तो रंगोन से य्याद आना चाहिए कौन सा गाना आ रही थी मरे पीआ गई रंग२्गोन तो उस से पूछा था गान ग मेरेड से तो मेरेड याद आएगा और मैं जिन में सेस रह गया से मैं जिन सेस याद आजाएगा ठीक है बढ़ते है नेक्स्ट की तरफ अगला है कनाडा का मॉन्ट्रियल नगर जो के सेंट लॉरेंस नदी के तटपर है इसकी ट्रिक देगो सेंट बनाने के लिए मैंने ट्रा लॉस हो गया तो लॉस से लॉरेंस याद आजाएगा और किस चीज के लॉस हुआ सेंट बनाने के लॉरेंस याद आजाएगा ठीक है बढ़ते है नेक्स्ट की तरफ अगला है चीन का संगाई नगर जो के यांग टिसी क्यांग नदी के तटपर है इसकी ट्रिक देगो एक भूडे के संगाई यंग सी लड़की तो दूसरा बोलता है क्या यंग सी लड़की तो इसमें देखो संगाई से तो याद आना चाहिए संगाई जैसे आप संगाई वर्ड सुनो तो आपको याद आना चाहिए संगाई थी कौन यंग सी लड़की तो यंग सी से यंग टिसी याद आएगा फिर दोस्त ने क्या पुछा दा क्या यंग सी लड़की फिर दुआरा तो क्या यंग से क्या याद आजाएगा ठीक है बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ अगला है अमेरिका का सिकागो नगर जो कि सिकागो नदी के इतर पर है तो इसकी कोई ट्रिक बताने की अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर प्रेस करें इसी तरह के यूसफुल वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए तो चलिए दोस्तों मिल अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई टेक केर लव यूर्ट